बिल्कुल, और देखिए तस्वीरें तो हम आपको दिखा ही रहे हैं और और भी तस्वीरें जब आएंगी जब लोगो आ, सामने आएगा देश के। और इस बीच देखिए UP के Deputy C M Keshav Prasad Maurya का बयान सामने आया। वन नेशन वन इलेक्शन की कमेटी पर बयान देश हित में शानदार कदम है, ये कहना है केशव मौर्य का। पीएम मोदी के नेतृत्व में ऐतिहासिक कदम इसे वो बता रहे हैं। तो देखिए पूरी तरह से इस पर अब राजनीतिक प्रतिक्रियाएं आने लगी हैं, पक्ष और विपक्ष की भी। सबसे बड़ा सवाल है कि इसका इंप्लीमेंटेशन क्या होगा, किस किस तरह से, किन चरणों में, किस प्रक्रिया का इस्तेमाल इसमें किया जाएगा। देश में पहली बार नहीं है कि एक साथ चुनाव कराए गए हों, लेकिन बदली परिस्थितियों में यह कितना आसान या कितना मुश्किल होगा ये एक बड़ा प्रश्न है। और इसके लिए किस तरह की प्रक्रिया का प्रयोग होगा, किस तरह का तरीका इस्तेमाल में आएगा, ये एक अहम सवाल है।
बिल्कुल, और हमारे साथ तमाम खास मेहमान इस वक्त जुड़े हुए हैं। जयशंकर गुप्ता जी हमारे साथ मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। अवधेश कुमार साहब एक और वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ मौजूद हैं। अनिला सिंह इस वक्त हमारे साथ जुड़ रही हैं, भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता हैं, और रितु चौधरी कांग्रेस पार्टी की प्रवक्ता भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। लेकिन सबसे पहले जयशंकर गुप्ता जी, मैं आपके पास आऊंगा। कितना व्यवहारिक आपको यह नजर आता है वन नेशन वन इलेक्शन? ये आइडिया पुराना है, प्रधानमंत्री मोदी कई बार इसका जिक्र कर चुके हैं, लेकिन अब क्या यह मुमकिन होने जा रहा है, यह बड़ा सवाल है। लेकिन उससे पहले प्रोफेसर रामगोपाल यादव क्या करें, जल्दी से आपको दिखाते हैं।
गवर्नमेंट।
वन इलेक्शन जैसी चीज़ें आ सकती हैं और खबरें ये भी आ रही हैं कि रामनाथ कोविंद को वन नेशन वन इलेक्शन की कमेटी का चेयरमैन भी बना दिया गया है और हो सकता है कि देश में एक चुनाव हो।
देखिए, ये भी गलत है। पूर्व राष्ट्रपति को किसी पद पर नहीं किया जाना चाहिए, परंपरा ये है, किसी पर नहीं किया जाना, अगर किया है तो गलत किया है। नंबर दो, वन नेशन वन इलेक्शन की बात पहले भी चली थी, तो इस पर भी बाकायदा डिस्कशन होना चाहिए और डिस्कशन होने की कोई बात, कोई निर्णय लेना चाहिए। लेकिन ये है कि गवर्नमेंट निर्णय ले चुकी है और केवल संसद का सेशन बुला के उस पर ठप्पा लगाने की बात कर रही, तो बात दूसरी।
हुआ और आज अहम
मीटिंग में यह है कि सब स्टेट वाइज कमेटी बन जाएंगी जो अपना सीट शेयरिंग करेंगी। सीट शेयरिंग सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, और एक नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी होगी, और कुछ मैनिफेस्टो के लिए केंद्र स्तर पर क्या होना चाहिए, राज्यों के लिए अलग अलग क्या होना चाहिए, वो सब बन जाएंगे। There is no problem, बहुत ठीक प्रगति हुई।
कन्वीनर चुन लिया गया है।
कन्वीनर अभी नहीं चुन लिए गए हैं, हो सकता है आज कुछ हो जाए, इस पर फैसला हो जाना चाहिए।
चौबीस की चौबीस में क्या ये इंडिया अलायंस भारी पड़ेगी?
हाँ।
तो देखिए, प्रोफेसर रामगोपाल यादव समाजवादी पार्टी का क्या पक्ष है वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर बता रहे थे।
जयशंकर जी, अब आप अपनी बात कंप्लीट कर सकते हैं। मेरे सवाल का जवाब, हालांकि एक और नई बात जोड़ी है प्रोफेसर रामगोपाल यादव ने कि किसी पूर्व राष्ट्रपति को ऐसा कोई पद नहीं देना चाहिए।
हाँ, आमतौर पे परंपरा तो यही रही है कि किसी पूर्व राष्ट्रपति को इस तरह का कोई दायित्व नहीं सौंपा गया है, बावन से लेकर के अभी तक ये बात हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म
जहाँ तक one nation one election की बात है, ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है, नारा बहुत अच्छा है और सिद्धांततः हमारी इससे सहमति भी है, क्योंकि सड़सठ तक तो होता ही रहा चुनाव, लेकिन उसमें सब कुछ बहुत व्यावहारिक दिक्कतें हैं।
अच्छा। हम्म हम्म
दिक्कतें ये हैं कि क्या सारी विधानसभाओं को भंग कर देंगे लोकसभा के चुनाव साथ कराने के लिए? तो अगर जैसे मान लीजिए अभी कल कर्नाटका विधानसभा का चुनाव हुआ है, उसके पहले कुछ दिन पहले हिमाचल विधानसभा का हुआ है, उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड का हुआ है, अभी उनके दो दो साल तीन तीन साल बचे हुए हैं, वो लोग क्या इसके लिए तैयार होंगे?
हम्म हम्म बिल्कुल।
दूसरी बात यह है कि मान लीजिए एक बार कर दिया चुनाव, तो अगर पाँच साल के भीतर किसी राज्य में सरकार अल्पमत में आ जाती है और विधानसभा भंग कर दी जाती है, तो उस समय क्या करेंगे आप?
हम्म
चुनाव नहीं कराएंगे, पाँच साल इंतजार करेंगे कि लोकसभा का जब चुनाव होगा तभी हम चुनाव कराएंगे। तो ये सब व्यावहारिक दिक्कतें तो आएंगी इसमें। अभी दूसरा यह है कि जो समिति बनाई है उसका स्वरूप क्या होगा।
और देखिए तस्वीरें सर, देखिए तस्वीरें, रोक रहा हूं आपको माफी के साथ।
एक सेकंड रवि रवि एक सेकंड,
ये देखिए तस्वीरें आ गई, जेपी नड्डा मुलाकात करने पहुंचे पूर्व राष्ट्रपति कोविंद से और देखिए उनसे बातचीत करते हुए। अब सबसे जो इस वक्त की समीर महत्वपूर्ण तस्वीर है वो यही है दरअसल, क्योंकि सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है पूर्व राष्ट्रपति की।
ये ये तस्वीर नहीं होनी चाहिए कायदे से। जिस आदमी को आपने सम, बनाया है, समिति का अध्यक्ष बनाया है पूर्व राष्ट्रपति को, वहाँ किसी पार्टी के अध्यक्ष जा करके अगर कुछ बात करते हैं तो उसमें दस तरह की बातें तो होंगी, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन सीधी सी बात है कि पहले एक समिति का स्वरूप सामने आए और उसकी कार्यसूची सामने आए कि उस कार्यसूची में क्या उसको काम दिया जा रहा है और कब तक का समय दिया जा रहा है। संसद का जो विशेष सत्र है ये बुला रहे हैं आप अठारह से बाईस सितंबर तक, तो क्या अठारह सितंबर तक ये समिति अपनी कोई रिपोर्ट दे देगी या संसद के विशेष सत्र में कुछ और मंसूबे हैं, कुछ और तैयारी है?
जी। अवधेश जी, लेकिन ये तो नोटिफिकेशन से क्लियर हो जाएगा कि टाइम फ्रेम क्या होगा, कब तक रिपोर्ट आ जाएगी। अभी तो समिति की घोषणा की गई है, अध्यक्ष कौन रहेगा इसका यह बताया गया है, मेंबर्स कौन होंगे, बाकी सारी इंफॉर्मेशन तो नोटिफिकेशन के जरिए मुझे लगता है क्लियर होगी। क्या कहते हैं आप?
हाँ बिल्कुल।
देखिए जयशंकर जी जो विषय उठा रहे हैं वो सब बिल्कुल, ये सारे प्रश्न उठते हैं, कहीं कोई इसमें दो मत नहीं है, जटिलताएं हैं।
हाँ। हम्म हम्म
लेकिन इसमें मैं जो छोटी छोटी बात है, देखिए राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति की अध्यक्षता में कमेटी गठित करने का मतलब कि सरकार ने एक मैसेज दिया है कि हम इसको लेके गंभीर हैं और इसको हम राजनीति से ऊपर उठ के ले जाना चाहते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति पहले राजनीति में हो सकते हैं।
हम्म हम्म
दूसरी बात जो आई है कि देखिए लंबा समय जो हम लोग कह रहे हैं कि आएगा कि नहीं है, मैं बता रहा हूं कि तीन तो मेरे ध्यान में है। उन्नीस सौ निन्यानवे में लॉ कमीशन ने एक सौ सत्तरवीं रिपोर्ट में विस्तार से बताया था, उस समय भी चर्चा हुई थी कि कैसे एक साथ चुनाव होना चाहिए, उसके क्या क्या तरीके हो सकते हैं।
हम्म हम्म
दूसरा, parliament की जो कमेटी है personnel, public grievances, law and justice, उसने भी दो हज़ार पंद्रह में डिटेल रिपोर्ट दिया था। उसने बताया था कि दो फेज में चुनाव कराया जाए, आधे राज्यों का चुनाव लोकसभा के मिड टर्म में करा लिया जाए और आधे चुनाव आप लोकसभा के साथ करा सकते हैं। उसने बहुत सारे उसमें बताए हैं संवैधानिक बाधाएं क्या हैं, खूब उसमें बहस हुई है।
ठीक है।
तीसरा, नीति आयोग ने दो हज़ार सत्रह में एक एक डिस्कशन पेपर रखा था और डिस्कशन पेपर में इस पार्लियामेंट्री कमेटी की रिपोर्ट को भी शामिल किया गया था, उसमें भी विस्तार है।
नहीं ये
सुनो ना, चौथी रिपोर्ट जो है वो अभी लॉ कमीशन ने जो दो हज़ार अठारह में दिया था, तो इस पर चार स्टडी और उसके रिपोर्ट पहले से हैं, इसलिए जो कमेटी बनी है राष्ट्रपति की अध्यक्षता में, उसको बहुत ज्यादा इसमें ये नहीं कि बहुत माथापच्ची करनी है।
नहीं वो वो तो सही बात है, और इसमें इसमें जो चुनौतियां उसकी तो बात होगी, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो पॉलिटिकल एग्रीमेंट और डिसएग्रीमेंट है उसको लेकर क्या स्थिति है। अनिला सिंह जी हमारे साथ इस वक्त जुड़ी। अनिला सिंह जी, अगर इसका राजनीतिक तौर पे कोई विरोध भी होता है तो वो आपको कितना गलत लगता है या कितना गैर जरूरी लगता है? क्योंकि पॉलिटिकल पार्टियों की, खासकर रीजनल पार्टियों की अपनी चिंताएं हैं, लंबे समय तक वो विधानसभा चुनाव की तैयारी करते हैं। अब लोकसभा के साथ होने का मतलब है कि कहीं ना कहीं उनके सामने एक ये कंसर्न है कि उनकी चुनावी उपस्थिति कमजोर हो जाएगी और यही वो उनकी सबसे बड़ी चिंता है। क्या इस बात का ध्यान रखा जाएगा इसमें या फिर इसको इग्नोर किया जाएगा?
मेरी सबको राम राम। देखिए, ऐसा है कि क्या पहले इस प्रकार के नहीं बुलाए गए हैं? अगर भारत के इतिहास की हम बात करें, parliament की बात करें, तो चार बार पहले।
चार बार पहले भी इस प्रकार से विशेष सत्र जो है बुलाए गए हैं। नाइनटीन सेवेंटी सेवन में बुलाया गया है, नाइनटीन नाइंटी वन में बुलाया गया है, नाइनटीन नाइंटी सेवन में बुलाया गया है, फिर दो हज़ार सत्रह में भी बुलाया गया है।
साफ आता ही नहीं, आवाज ही नहीं साफ।
विशेष विषय होता है तो चर्चा के लिए विशेष रूप से बुलाया भी जाता है। तो इसमें इतना ज्यादा राजनीतिक दलों को विचलित होने की आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात यह है कि ये dotted I N D I A जो अलायंस है, इसको तो खुश होना चाहिए कि भाई आपको तो कोई परेशानी है ही नहीं। ये जो क्षेत्रीय दल हैं, बड़े बड़े क्षेत्रीय दल जो हैं वो आपके अलायंस में हैं। अगर चुनाव अगर साथ भी हो जाता है असेंबली का और parliament का, जो पांच रिकमेंडेशंस दी हैं लॉ कमीशन ने कि भाई ये ऐसे तो नहीं हो सकता, ये जो पांच रिकमेंडेशंस हैं ये अमेंड हो, उसके बाद जो है वन नेशन वन इलेक्शन वाली थ्योरी पे देश आगे बढ़ सकता है।